जय हिंद साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज का वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए स्पेशल होने वाला है जो कि खाकी वर्दी के शौकीन हैं और चाहते हैं 2023 में उनको एक खाकी वर्दी मिल जाए, तो आप इस vacancy में फॉर्म जरूर अप्लाई करें। जी हाँ फ्रेंड्स, आप सभी ने थंबनेल तो देखा ही होगा, बिहार पुलिस कांस्टेबल के पदों पर पचास हज़ार vacancy निकली है और इस vacancy की सबसे खास बात यह है कि इसमें सौ नंबर का फिजिकल आपको देखने को मिल सकता है। मिल सकता क्या है, इसमें सौ नंबर आपको फिजिकल देखने को मिलेगा। अगर आपका फिजिकल अच्छा है तो आप इसमें सिलेक्शन ले सकते हैं, क्योंकि इसका जो रिटन एग्जाम होता है बहुत ही सिंपल तरीके से होता है और बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो सभी पास कर लेते हैं। लेकिन जो इसका फिजिकल स्टैंडर्ड रहता है वो थोड़ा हार्ड रहता है। अगर आपका फिजिकल अच्छा है तो आप इसमें आसानी से सिलेक्शन ले सकते हैं। तो कंप्लीट वीडियो को स्टेप बाय स्टेप समझेंगे, बने रहिए वीडियो में लास्ट तक, ताकि आपके बिहार पुलिस कांस्टेबल को लेकर कोई भी डाउट्स ना रहे। सबसे पहले बात करेंगे इसमें क्वालिफिकेशंस क्या हैं। अगर आपने किसी भी बोर्ड से टेंथ ट्वेल्थ पास किया है, इसमें परसेंटेज का कोई रूल नहीं है। अगर आपने टेंथ ट्वेल्थ पास किया है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी बात करेंगे इसमें आयु क्या रहती है। आयु 18 से 25 साल है। एज काउंट आपकी एक एक दो हज़ार तेईस से होगी और इसमें एससी और एसटी को पाँच साल की छूट देखने को मिल जाती है। सिलेक्शन प्रोसेस इसका चार तरीके से रहता है। सबसे पहले आपका रिटर्न होगा, फिर फिजिकल होगा, फिर मेडिकल होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अब बात करते हैं इसमें सिलेबस क्या रहता है। आप सब जानते हैं कि इसमें 100 क्वेश्चन मिलेंगे आपको, 100 मार्क्स के दो घंटे में हल करने होंगे। सबसे खास बात इसकी ये है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग का रोल नहीं है, इसलिए इसका रिटर्न बेस आसानी से हो सकता है। अब बात करेंगे इसमें जीके के कितने क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, तो आपको जीके एक भारी मात्रा में 40 क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और उसमें आपको करंट अफेयर यानी अलग से आपको पाँच नंबर करंट अफेयर के मिलेंगे। साइंस के क्वेश्चन आपको 30 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और वहीं इंग्लिश के साथ और हिंदी के आठ क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। मैथ के आपको 10 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इस प्रकार आपके 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के हो गए, जो कि आपको दो घंटे में हल करने हैं विदाउट नेगेटिव मार्किंग के। अब बात करते हैं इसमें हाइट क्या रहती है। अगर आप जनरल कैंडिडेट या फिर ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपकी हाइट एक पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए मेल के लिए, और वहीं आपके लिए एसटी कैंडिडेट या फिर एससी कैंडिडेट है तो आपकी हाइट एक सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट के होनी चाहिए। फीमेल कैंडिडेट आप किसी भी कैटेगरी से हैं तो आपके लिए एक पचपन सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। चेस्ट के लिए बात करेंगे तो इसमें सिर्फ चेस्ट मेल कैंडिडेट का मांगा जाता है। अगर आप जनरल या फिर ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपका चेस्ट इक्यासी सेंटीमीटर प्लस पाँच फुलाव, इस प्रकार आपका छियासी सेंटीमीटर बनना चाहिए। अगर आप एससी या फिर एसटी कैंडिडेट हैं और उन्यासी सेंटीमीटर है पाँच फुलाव, तो इस प्रकार आपका चौरासी सेंटीमीटर चेस्ट बनना चाहिए। रनिंग की बात करेंगे, इसमें आपको रनिंग पचास नंबर की देखने को मिलती है। आप इस रनिंग वाले स्टेप को आसानी से ध्यानपूर्वक सुनें ताकि आपका एक भी डाउट इसमें ना रहे।
मेल कैंडिडेट के लिए रनिंग जो है 1600 मीटर की है, 6 मिनट में मैक्सिमम टाइम दिया गया है, 6 मिनट में आपको कंप्लीट करनी है। वहीं फीमेल कैंडिडेट के लिए एक किलोमीटर की रनिंग है, पाँच मिनट में कंप्लीट करनी है, मैक्सिमम टाइम है। अब मेल कैंडिडेट इस बात को ध्यान से सुने, अगर आप पाँच मिनट से कम में इस रेस को कंप्लीट करते हैं, यानी कि 1600 मीटर को आप पाँच मिनट से कम में कंप्लीट करते हैं तो आपको फुल मार्क्स 50 नंबर मिलेंगे। पाँच मिनट बीस सेकंड में इस रेस को आप कंप्लीट करते हैं चालीस नंबर मिलेंगे और पाँच मिनट बीस सेकंड से पाँच मिनट चालीस सेकंड के बीच में कंप्लीट करते हैं तो आपको तीस नंबर दिए जाएंगे। वहीं आप पाँच मिनट चालीस सेकंड से छः मिनट तक कंप्लीट करते हैं तो आपको बीस नंबर मिलेंगे। आप फीमेल कैंडिडेट की बात करेंगे तो चार मिनट से कम में अगर आप इस रेस को कंप्लीट करते हैं तो आपको पचास नंबर मिलेंगे। चार मिनट बीस सेकंड में अगर आप एक किलोमीटर की रेस को कंप्लीट करते हैं तो आपको चालीस नंबर मिलेंगे। चार मिनट बीस सेकंड से चार मिनट चालीस सेकंड के बीच में इस रेस को कंप्लीट करते हैं तो आपको तीस नंबर दिए जाएंगे। और वहीं आप चार चार मिनट चालीस सेकंड से पाँच मिनट तक कंप्लीट करते हैं तो आपको बीस नंबर मिलेंगे। अब इसमें अगला स्टेप है हाई जंप, यानी कि ऊंची कूद। इसके लिए आपको 25 नंबर की ये रे कूद रहेगी आपकी। अगर आप मेल कैंडिडेट हैं और चार फीट ऊंची कूद कूद जाते हैं तो आपको तेरह नंबर मिलेंगे। चार फीट चार इंच कूदते हैं तो आपको सत्रह नंबर मिलेंगे। चार फीट आठ इंच तक अगर आप कूदते हैं तो आपको इक्कीस नंबर मिलेंगे और पाँच फीट तक अगर आप कूद जाते हैं तो आपको फुल मार्क्स यानी कि पच्चीस नंबर मिलेंगे। अब वहीं फीमेल कैंडिडेट के लिए बात करें, अगर आप तीन फीट तक कूदते हैं तो आपको तेरह नंबर दिए जाएंगे। तीन फीट चार इंच तक अगर आप कूदते हैं तो आपको सत्रह नंबर दिए जाएंगे और तीन फीट आठ इंच तक अगर आप कूदते हैं तो आपको इक्कीस नंबर दिए जाएंगे और अगर चार फीट आप पूरी कंप्लीट करते हैं तो आपको पच्चीस मार्क्स दिए जाएंगे। अगला स्टेप है आपका गोला फेंक। पच्चीस नंबर का ये भी स्टेप है। इसमें मेल कैंडिडेट को सोलह पाउंड का गोला फेंकना होगा जिसका वजन सात किलोग्राम से ज़्यादा है। अगर आप 16 फीट से 17 फीट के बीच में फेंकते हैं इस गोले को तो आपको उन नौ नंबर दिए जाएंगे। 17 फीट से 18 फीट के बीच में अगर आप फेंकते हैं इस गोले को तो आपको 13 नंबर दिए जाएंगे और 18 फीट से 19 फीट के बीच में इस गोले को अगर आप फेंकते हैं तो आपको 21 नंबर दिए जाएंगे और 20 फीट से ज़्यादा फेंकते हैं तो आपको 25 नंबर पूरे दिए जाएंगे। फीमेल कैंडिडेट के लिए बात करें तो 12 पाउंड का गोला फेंकना होगा जिसका वजन 5 किलो से ज़्यादा रहेगा। 12 फीट से 13 फीट के बीच में फीमेल कैंडिडेट इस गोले को फेंकते हैं तो उसको 9 नंबर मिलेंगे। 13 फीट से 14 फीट के बीच में फेंकते हैं तो आपको 13 नंबर मिलेंगे और 14 फीट से 15 फीट के बीच में फेंकते हैं तो आपको 17 नंबर दिए जाएंगे और 15 फीट से 16 फीट के बीच में अगर आप फेंकते हैं तो आपको 21 नंबर दिए जाएंगे और 16 से अधिक फीट से अगर आप फेंकते हैं आपको फुल मार्क्स यानी कि 25 नंबर दिए जाएंगे। तो आप सबने इस वीडियो के माध्यम से सुना कि इसमें फिजिकल के बेस पर ही मेरिट तैयार होती है, क्योंकि इसका फिजिकल थोड़ा टफ रहता है।
रनिंग में आपको 50 नंबर दिए जाएंगे, लॉन्ग जंप में आपको 25 नंबर और गोला फेंक में आपको 25 नंबर मिलेंगे। इस प्रकार आपका फिजिकल 100 नंबर का, रिटर्न भी 100 नंबर का, तो जो आपके मेरिट बनेगी 200 नंबर पर मेरिट बनेगी। लेकिन अगर आप पढ़ने में कमज़ोर हैं, रिटन टेस्ट में आप ज़्यादा नंबर नहीं ला सकते, तो आप फिजिकल में आसानी से 90 मार्क्स 100 में से कमा सकते हैं। इस प्रकार आप अपनी खाकी वर्दी का जो शौक़ है पूरा कर सकते हैं। इसलिए इस फॉर्म को ज़रूर भरें। इसके फॉर्म आपको जनवरी में देखने को मिलेंगे, इसलिए इस फॉर्म को ज़रूर भरें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार विजिट हुए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।